Hello friends, welcome back to my channel legal help in Hindi. Friends, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं IPC के सेक्शन 312 यानी कि 312 के बारे में। तो वीडियो से आखिर तक जुड़े रहिए। वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। दोस्तों, IPC का सेक्शन 312 अबॉर्शन यानी कि गर्भपात से रिलेटेड है। अबॉर्शन को हम एक सभ्य समाज की बुराई की तरह मान सकते हैं। हमारे देश में जो अबॉर्शन है एक क्राइम की तरह देखा जाता है, इसलिए लोग इस क्राइम को छुप छुपाकर बड़े ही धड़ल्ले के साथ करते हैं। ये एक पनिशेबल ऑफेंस होने के बावजूद भी इसमें कुछ खास कमी देखने को नहीं मिलती है। अबॉर्शन की घटना ज़्यादातर उन मामलों में होती है जहां पर रिलेशन जो होते हैं वो इलीगल होते हैं, जिसकी वजह से प्रेगनेंसी हो जाती है और इसको छुपाने के लिए अबॉर्शन का सहारा लेना पड़ता है। और दूसरा एक सबसे बड़ा रीज़न है बेटे की चाहत। कई बार ये चाहत बार-बार अबॉर्शन जैसे क्राइम को बढ़ावा देता है। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अबॉर्शन से जुड़ी सेक्शन 312 के बारे में। चलिए इसकी डेफिनेशन की बात करते हैं। इस सेक्शन के डेफिनेशन के अकॉर्डिंग अगर किसी व्यक्ति के द्वारा किसी महिला का इंटेंशनली अबॉर्शन कराया जाता है, अगर इस तरह का अबॉर्शन उस महिला की जान को बचाने के लिए कराया जाता है तो ये क्राइम की कैटेगरी में नहीं आता। लेकिन बच्चे को ख़त्म करने के पर्पस से अगर ये अबॉर्शन कराया जाता है या फिर इस इंटेंशन से कराया जाता है कि बच्चा इस दुनिया में ना आए, चाहे इस तरह का अबॉर्शन महिला की सहमति से ही क्यों ना हो, ये माना जाता है कि IPC के सेक्शन 312 का क्राइम हुआ है। तो इस सेक्शन के अंतर्गत दो तरह की बातों को कवर किया जाता है। पहला तो ये कि जो अबॉर्शन है वो गर्भवती महिला की इच्छा से हो रहा हो, यानी कि उस महिला को पता हो कि उसके साथ क्या किया जा रहा है। और दूसरी बात ये कि इस तरह का अबॉर्शन उस महिला के जीवन को बचाने के लिए या फिर सद्भावनापूर्वक ना किया जा रहा हो, यानी कि इंटेंशन ऐसी होनी चाहिए कि उस बच्चे को दुनिया में आने से रोकना हो, तो ये माना जाता है कि सेक्शन 312 का क्राइम हुआ है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इसकी पनिशमेंट के बारे में। अगर इस सेक्शन के अंतर्गत यानी कि 312 के अंतर्गत अगर कोई व्यक्ति गिल्टी पाया जाता है तो उस व्यक्ति को 3 साल की सज़ा का प्रोविज़न किया है, तो उस व्यक्ति को लगभग 3 साल की सज़ा हो सकती है, जुर्माना लगाया जा सकता है या फिर दोनों ही लगाए जा सकते हैं। वैसे तो ये एक नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस है और ये एक बेलेबल ऑफेंस भी है और इस तरह के केसों की सुनवाई फर्स्ट ग्रेड मजिस्ट्रेट के पास होती है, यानी कि जो बेल होती है वो फर्स्ट ग्रेड मजिस्ट्रेट की कोर्ट से मिल जाती है। तो दोस्तों, ये थी जानकारी IPC के सेक्शन 312 के बारे में। होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा है तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।